Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम Chaulai ki Sabji बनाएँगे। तो आइए Chaulai ki Sabji बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। चौलाई यहाँ पर 250 ग्राम ली है। चौलाई के दो तरीके की आती है, एक हरी और दूसरी रेडिश यानी लाल चौलाई। हमने यहाँ पर हरी चौलाई ली है। चौलाई को पहले साफ करना है, पत्तों को कीड़े वगैरह हो तो इसे देख लेंगे। फिर इसे तोड़ना है, डंडों का हिस्सा अलग और पत्तों का हिस्सा अलग। पूरी सब्जी हम तोड़ लेंगे और दो से तीन बार पानी से धोना है। इसे जो भी मिट्टी होती है निकल जाती है। यह सब्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। अब थोड़ी-थोड़ी चौलाई लेकर कट करेंगे। बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है, यह जल्द ही गल जाती है। कुछ कम मसाले ही लगते हैं इसे, आप देख सकते हैं। अब गैस ऑन कर कर पैन रखेंगे और इसको हीट होने के बाद सिर्फ एक चम्मच हमें इसमें डालना है तेल। तेल भी बहुत कम लगता है। तेल गर्म होने के बाद एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। थोड़ा सा चला लेने लेने के बाद इसमें डालना है सात से आठ लहसुन की कलियां कटी हुई। वन फोर्थ टेबलस्पून डालना है हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। यह डालने के बाद थोड़ा चला लेंगे। अब इसमें जाएगी कटी हुई चौलाई। हमारे तेलंगाना में बारह महीने यह चौलाई मिलती है। आप जहाँ कहीं भी रहते हो, जब भी यह चौलाई दिखाई दे लाइएगा ज़रूर और इस सब्जी को ट्राई कीजिएगा। इसे मिला लेंगे। नमक भी बहुत ही कम लगता है। छोटा टेबलस्पून मैंने नमक डाला है। सब्जी तो बहुत सारी दिखती है लेकिन पकने के बाद बहुत थोड़ी हो जाती है और यह बनाते टाइम पानी की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। अब इसे दो मिनट पकाएँगे कैप रखकर। देखेंगे थोड़ा सा और चला लेना है। इसके बाद लो फ्लेम पर कैप रखकर हमें और पाँच मिनट पकाना है। गैस ऑफ करेंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। लीजिए, बनके तैयार है हमारी Chaulai ki Sabji। यह रोटी, चपाती और चावल के साथ बहुत ही अच्छी लगती है। ये Chaulai ki Sabji आपको कैसी लगी आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। Thank You for watching.